रूस ने अपने यहां मास्को में हुए आतंकी हमले में यूकरेन पर बहुत बड़ा आरोप लगा दिया है। रूस की सिक्यूटी एजनसी ने दावा किया है कि हमलावरों के यूक्रेन के अंदर संपर्क में थे और जब उन्हें हिरासत में लिया गया तो वो यूक्रेन से लगने वाले बॉर्डर की तरफ जा रहे थे और इस मामले में 11 लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है जिनने से 4 लोग 2 संदिक हमलावर हैं जिनोंने बीती रात रूस में 20 साल में सबसे बड़ा आतंकी हमला दिया है लूस ने अपने याँ होने वाले सभी सारवजनिक कारेक्रमों पर रोख भी लगा दिये स्कूल और मॉल भी बंद कर दिये गए हैं भी थी रात कमसकम पांच हमलावरों ने मास्कों में एक कॉंसर्ट में खुझ करके लोगों को खोलियों से भून डाला था और फिर वहां से भाग निकले थे इस आतंग के हमले में मरने वालों का आकड़ा बढ़ करके सौ के खरीद पहुँच चुका है आतंग के संगठन आईएस आईएस ने इस हमले की जिम्मेदारी लिये और अब कारवाई लगातार जा रही है लेकिन कुछ तस्वीरे भी कैमरे में खैद हुई है किस तरह से आतंग के हमला हुआ एक के बाद एक अंदा दून फाइरिंग होती रही कई लोगों को निशाना बनाया गया और मरने वालों का आकड़ा अब सौ के पार जा जुका है कई गंभी रूप से घायल है अस्पतालों में जिनका उप्चार चल रहा है 11 लोग अब तक गिरफतार किये जाच चुक है इस मामले रूस में हुए हमले की दिल दहला देने वाली तस्वीरे भी सामने आई है और तस्वीरे देख कर हर किसी का कलेज़ा कामरा है हत्यार बन हमलावर मासको के एक कॉंसर्ट हाल में दाखिल होते हैं गोलियां लगातार बरसाना शुरू कर देते हैं हाल में रूस के एक मचूर म्यूजिक बैंड का कारेक्रम होना था शो हाउस फूल था और बताया गया कि छह हजार से भी जादा लोग इस कॉंसर्ट को देखने के लिए पहुँचे मगर इस से पहले कि शो शुरू होता आतंकियों ने वहां धबा बोल दिया और लोगों पर एक के बाद एक गोलियां बरसानी शुरू कर दी हमलावरों ने कॉंसर्ट हॉल में आग भी लगा लिए बताया गया कि फारिंग करने के बाद आतंकियों ने हॉल में विसको ट्रक्ट से हमला किया जोड़दार धमा का हुआ इमारत में भैंकर आग लगी और उस आग में इमारत पूरी तरह से जल गए खबरे की कई लोग हमलावरों से अपनी जान बचाने के लिए बिल्डिंग के ट्वालेट में भी छिपे दूसरी जगों पर जाकर छिपे मगर आग के दुए से उनका दम घुण गया और वो मारे पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस आतंग के हमले की कड़ी निंदा की है साथी साथ उन्होंने सोशल मेडिया प्लाटपॉर्म एक्स पर लिखा है भारत दुख के इस घड़ी में रूस के साथ खड़ा है उन्होंने पीड़त परीजनों के लिए अपनी सम्मेदनाई भी जाहिर की है और इस आतंग के हमले की कड़ी निंदा भारत के पधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की रूस में हुए इस आतंग की हमले ने बीते 20 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है मनने वाले लोगों का आकरा तेजी से आगे बढ़ता चला जा रहा है मौसको इस से पहले भी इसी तरह निशाना बनाया गया मगर 20 साल में ये पहली बार है जब रूस में ऐसा बड़ा आतंग की हमला हुआ और हमले की जिम्मेदारी रूस के दुश्मन आतंग की संगठन आईस आईस ने लिए मौसको में हजारों लोग म्यूजिक कॉंसर्ट देखने पहुँचे थे मगर उनका स्वागत आतंगवादियों की गोलियों से हुआ कॉंसर्ट हाल में रूस के एक म्यूजिक बैन का कारिक्रम था खबर है कि 6000 से जादा लोग कॉंसर्ट देखने पहुँचे थे लेकिन कारिक्रम शुरू होता उससे पहले ही वहाँ हमलावर आधम के आतंक्यों ने रत्ती भर का रहम नहीं खाया और कॉंसर्ट हाल में बेतहाशा फाइरिंग कर दी हर तरफ चीक पुकार मच गई कुछ लोग अपनी सीटों के नीचे छिप गए तो कुछ अपनी जान बचाने के लिए इधर से उधर भागने लगे इस जद्दो जहद में कई लोग नीचे गिर गए और भागते लोगों ने उन्हें रौंद डाला सामने आई तस्वीरों में हमलावर पॉंसर्ट हाल में राइफल से गोलियां चलाते दिखे और बाद में उन्होंने इमारत को फूख डाला बताया गया कि आतंकियों ने ग्रेनेड या फिर बम फेके जिसकी वज़े से कॉंसर्ट हाल में भायाना काग लग गई ऐसी आग की उसे बुझाने के लिए आसमान में हेलिकॉप्टर्स को मूचा समालना पड़ा बताया गया कि कई लोग तो आग के धुए में दम घुटने की वज़े से मारे गए आतंकियों की गोली से बचने के लिए वो टॉयेट और दूसी जगों पर शिप गए बंदूक की गोली तो उन्हें नहीं चुपाई लेकिन आग के धुए ने उन्हें मौत की नीन सुला दिया बीते कई साल में ये रूस में हुआ अप तक का सबसे भयानक हमला है जिसकी जिम्मदारी आतंकी संगटन आईस आईस ने लिए है रूस की मीडिया में दावा किया गया कि मौस्को में खून की नदिया बहाने के बाद हमलावर एक कार में बैठ कर वहां से फरार हो गए और वो सुरक्षा एजेंसियों के पहुचने से पहले ही वहां से रफू चक कर हो गए खास बात ये कि हमलावर साधे कपडों में नहीं बलती सुरक्षा बलकी वर्दी पहन कर मॉस्को के इस कॉंसर्ट हॉल में दाखिल हुए थे और ये भी जानकारी सामनी आई कि कॉंसर्ट हॉल की सुरक्षा में जो सिक्यूर्टी गार्ड तैनाद थे उनके पास बंदू क्या पिस्तोल नहीं थी और इसी वज़े से हमला वो रोक नहीं पाए और कई लोगों की इसमें जान चली गी साथ ही अमेरिका ने दावा किया कि उसने रूस को इसी महीने आगाह भी कर दिया था और बताया था कि अमेरिका को खबर मिली कि अफगानिस्तान में सक्री आईएसाईए की प्रांच मॉसको में हमले की एक बड़ी प्लैनिंग कर रही है अमेरिका ने इसकी जानकारी रूस के अधिकारियों को भी बकाईदा पहले ही दे दी थी अमेरिका ने दावा किया कि उसकी तरफ से रूस को साफ तोर पर सतर कर दिया गया था कि मॉसकों में भिड़ भाड़ वाली जगे को निशाना बनाया जा सकता है रूस में अमेरिका के दूसा वास ने महां मौझूद अपने नागरिकों को अलर्ड भी कर दिया था झाल झाल?